Protest movements in Pakistan. दुनिया के हर मुल्क की तरह पाकिस्तान के अंदर भी बारहा जो है पचहत्तर सालों के अंदर हमने देखा कि बहुत सारी प्रोटेस्ट मूवमेंट्स जो हैं वो इनिशिएट की जाती रहीं। इन प्रोटेस्ट मूवमेंट्स के अंदर जो बेसिक ऑब्जेक्टिव या पर्पस था वो वेरी करता है। हमें डिफरेंट टाइप ऑफ एक्शंस नज़र आते हैं, हमें बहुत सी कॉजेज़ नज़र आती हैं। कभी ये तहरीकें जो हैं वो किसी ख़ास सोशल कॉन्टेक्स्ट में स्टार्ट हुई, कभी ये तहरीकें जो हैं वो किसी ख़ास पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर स्टार्ट हुई। फिर हमने ये भी देखा कि प्रोटेस्ट मूवमेंट्स की जो नेचर थी वो भी वक्त के साथ साथ जो है वो तब्दील होती हुई नज़र आई है। यानी बाकायदा जो एहतजाजी तहरीकें थीं उन्होंने कई तरह के एंगल, कई तरह के जो उनके अंदर जो इन्वॉल्वमेंट थी लोगों की और फिर आइडियाज़ की, आइडियोलॉजीज़ की, सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी की, वो हमें हमने देखी है। So during the last 75 years, Pakistan has witnessed the rise of numerous religious, political and social movements, which were mostly aimed at dethroning the rulers. आमतौर पर तो दुनिया में जहाँ भी एहतजाज होता है उसमें जो स्लोगन लगाया जाता है वो यही है कि हुकूमत को तब्दील करना है या रूलर्स को तब्दील करना है, क्योंकि इनकी वजह से प्रॉब्लम जो है वो सेटल डाउन नहीं हो पा रहे हैं। But there are some marches and political movements in Pakistan's history that were not initiated to topple any government. लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि बाकायदा जो तहरीक चलाई जाती है उसका मकसद सिर्फ हुकूमत की तब्दीली नहीं होता, बल्कि उससे कुछ और मकासद जो हैं उनका हसूल मुमकिन बनाने की कोशिश जो है वो की जाती है। और कई दफ़ा तहरीकें जो हैं वो अपने मकासद में कामयाब होती हैं और कई दफ़ा मकासद में कामयाब नहीं भी हो पाती। So overall, many political movements in Pakistan have undoubtedly been successful as they accomplish their goals, and in fact sometimes we can say that they cannot get the success. अब पाकिस्तान के केस में एक बहुत जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जो पाकिस्तान का क़याम है ये भी एक बाकायदा तहरीक के नतीजे में ही हुआ, लेकिन वो तहरीक जो थी वो एक सियासी तहरीक भी थी और एक जदोजहद की तहरीक भी थी। सियासी तहरीक इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर कि जब 1906 में मुस्लिम लीग बनी तो उसके क़याम का बुनियादी मकसद क्या था कि बर्रे-सग़ीर के मुसलमानों के लिए एक आइनी जदोजहद, यानी आइन की हदूद में रहते हुए मुसलमानों के लिए ऐसी रिफॉर्म्स की डिमांड की जाए कि मुसलमान इस जगह पर एक मुतमईन ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन जब वो तहरीक उस कॉन्टेक्स्ट में एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रगल कामयाब होती हुई नज़र नहीं आई, तो फिर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बाकायदा तौर पर उसको एक और शक्ल दी। लेकिन बहरहाल जो आइनी और सियासी जो अंदाज़ था तहरीक का, उससे कहीं भी उन्होंने रूगरदानी नहीं की। और फिर 1940 और फिर 1945, 46 के इलेक्शंस के नताइज के बाद जिस तरह लोगों को मोबिलाइज़ किया और फिर अल्टीमेटली क़याम पाकिस्तान को मुमकिन बनाया, वो एक आइनी जदोजहद, एक आइनी तहरीक की एक बेमिसाल कहानी है। क़याम पाकिस्तान के बाद जो बहुत सी प्रोटेस्ट मूवमेंट्स पाकिस्तान में चलती रहीं, उनमें बाज़ औक़ात कुछ पॉलिटिकल इश्यूज़ थे, यानी जब पार्टीज़, सियासी जमातें या अपोजिशन हुकूमती कारकर्दगी से मुतमईन नहीं थी तो उन्होंने बाकायदा तौर पर हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई। और फिर बाज़ औक़ात ये जो पॉलिटिकल इश्यूज़ थे इनको सोशल इश्यूज़ के साथ लिंक किया गया और बाज़ औक़ात कुछ लीगल इश्यूज़ भी थे, जैसे वुकला की जो तहरीक थी उसका हम नाम ले सकते हैं। यानी हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान ने अपने पचहत्तर सालों में बहुत सी प्रोटेस्ट मूवमेंट्स को एक्सपीरियंस किया। इन मूवमेंट्स में कुछ तहरीकें सियासी मकासद के लिए की गई, जिसमें हुकूमत वक्त की तब्दीली, इलेक्शन नताइज से मुतमईन ना होना या हुकूमत के कुछ ऐसे जो काम जो उनको करने चाहिए थे जब हुकूमत ने वो इन टाइम नहीं किए, तो ऐसी तहरीकें पाकिस्तान में चलती रहीं। अयूब ख़ान के ख़िलाफ़ भी तहरीक चली, भुट्टो के ख़िलाफ़ भी तहरीक चली और फिर उसके बाद भी हमने देखा कि time by time political parties जो हैं वो बाकायदा प्रोटेस्ट मूवमेंट्स को इनिशिएट करती रहीं। लेकिन फिर हमने पाकिस्तान में एहतजाज को एक और एंगल से देखा जब लॉन्ग मार्च की टर्म जो है वो पाकिस्तान की सियासत में आई और फिर पार्टीज़ ने, सियासी जमातों ने, सियासी क़यादतों ने मिलकर लॉन्ग मार्च की एक सियासत का ट्रेंड जो है वो मुल्क में इंट्रोड्यूस कराया। फिर उसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि एक धरना सियासत की टर्म भी पाकिस्तान में इस्तेमाल हुई और पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इस ट्रेंड को भी इंट्रोड्यूस कराया। लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि जो वेरियस जो सिविल सोसाइटी के सेगमेंट्स हैं वो बाज़ औक़ात सोशल इश्यूज़ के ऊपर भी प्रोटेस्ट मूवमेंट्स को रन करते हैं, उनका अपना अंदाज़ है। और फिर ऐसे ही वुकला तहरीक एक बहुत इम्पॉर्टेंट सेगमेंट है जब कुछ लीगल इश्यूज़ के कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान में प्रोटेस्ट मूवमेंट्स जो हैं वो चलाई गई। इसके साथ साथ कभी कभार जो मजहबी जमातें हैं वो भी इस प्रोटेस्ट मूवमेंट का हिस्सा बनने के लिए तैयार रहती हैं।